Hello friends, welcome to Priya In The Kitchen. आज मैं आप लोगों के साथ WinterSpecialSoup की बिल्कुल न्यू रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो बनाना काफ़ी इजी है और साथ ही साथ काफ़ी हेल्दी और टेस्टी भी है। यहाँ पे ना मैं ले रही हूँ फाइव टू सिक्स टमाटोज़, साथ ही साथ लहसुन की कुछ कलियाँ और एक से दो इंच अदरक का टुकड़ा। और इन सब में ना मैंने थोड़ा सा वाटर ऐड करके कुकर में इसे दो से तीन वेसल तक मैंने इसे बॉईल कर लिया है और बॉईल करने के बाद इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर से ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूंगी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। यहाँ पे मैं कुछ वेजिटेबल्स ले रही हूँ, जिसमें मैंने बीन्स लिया है और इसे मैंने रफली चॉप कर लिया है। उसके बाद कॉलीफ्लावर, फूल गोभी मैंने लिया है, उसे भी रफली चॉप कर लिया है। कैप्सिकम और अनियंस को भी मैंने रफली चॉप कर लिया है। ठंड का मौसम है, आप कोई भी वेजिटेबल यूज़ कर सकते हैं। इस टाइम पे बहुत डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेजिटेबल्स मिलते हैं, आप चाहें तो मटर भी ऐड कर सकते हैं। अब मैं कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल ऐड कर रही हूँ और ऑयल को अच्छे से गर्म होने देना है। आप जो भी ऑयल खाते हैं आप ऐड कर सकते हैं। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तो उसके बाद इसमें चॉप किए हुए अनियंस मैं ऐड करूँगी। अनियंस को ऐड करने के बाद इसे हाई फ्लेम पे थोड़ी देर के लिए सौते कर लूँगी। बिल्कुल हल्का सा सुनहरा कलर आ जाए, गोल्डन कलर आ जाए, तब तक मैं इसे फ्राई करूँगी। तो आप देख सकते हो ये जो है वो अपना कलर चेंज कर दिया है अनियंस। अब इसमें मैं कैप्सिकम और बीन्स को एक साथ ऐड कर रही हूँ और कैप्सिकम बीन्स को ऐड करने के बाद इसे थोड़ी देर के लिए मैं सौते करूँगी अराउंड टू टू थ्री मिनट, जिससे कि थोड़े से कैप्सिकम सॉफ्ट हो जाएंगे और बीन्स भी जो है वो फ्राई हो जाएंगे। तब तक ना मैं इसे ग्राइंड कर लेती हूँ, जो मैंने बॉईल किया था अदरक, लहसुन और टमाटर को, तो इसका मैंने प्यूरी बना लिया है। तब तक जो है बीन्स और कैप्सिकम भी फ्राई हो चुके हैं, टू टू थ्री मिनट हो चुका है। अब साथ में मैं कॉलीफ्लावर ऐड कर रही हूँ और इसे एक से दो मिनट के लिए अगेन मैं इसे सौते करूँगी। साथ ही साथ आपके पास जो भी वेजिटेबल्स अवेलेबल है वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। मैं गाजर भी ऐड करने वाली हूँ, अगर आपके पास मटर है तो आप मटर भी ऐड कर सकते हैं। तो इसे मैंने एक से दो बार फ्राई कर लिया है और अब मैं ऐड करूँगी चॉप किए हुए गाजर। इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है और वेजिटेबल्स जो है हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है, तो इसलिए वेजिटेबल्स जो है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और अपनी चॉइस की क्वांटिटी के अकॉर्डिंग आप ऐड कर सकते हैं। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हो मैंने इसे कवर कर दिया है और कवर करने के बाद मैं इसे थोड़ी देर के लिए कुक करूँगी, जिससे कि सब्जी जो है वो थोड़ा सा बॉईल हो जाएगा।
अब इसके बाद ना एक छन्नी की हेल्प से प्यूरी को मैं छान दूँगी, जिससे कि जो भी मोटे पार्टिकल्स होंगे वो छन्नी में रह जाएँगे और प्यूरी जो है वो उसके साथ मिक्स हो जाएँगे। शायद आप पहली बार देख रहे होंगे कि सूप में वेजिटेबल और टोमेटो का दोनों का कॉम्बो है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, काफ़ी टेस्टी लगता है ये सूप। और इसके बाद ना प्यूरी को मैंने छान लिया है। अब जार में थोड़ा सा पानी मिक्स करने के बाद अगेन मैं उसे छान लूँगी और इसके बाद इसे अच्छे से कर लूँगी मिक्स। आपको ख़ास ध्यान रखना है कि वेजिटेबल्स आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। यहाँ पे मैं गर्म पानी जो है वो ऐड कर रही हूँ, जिससे कि सब्ज़ी में बॉईल ज़्यादा जल्दी आ जाएगा। आप चाहे तो ठंडे पानी का भी यूज़ कर सकते हैं। इसे मैं हाई फ्लेम पे रख रही हूँ और साथ ही साथ मैंने यहाँ पे टू टीस्पून वाइट सॉल्ट और ब्लैक सॉल्ट ऐड किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर सकते हैं। और साथ ही साथ अब मैं ऐड करूँगी टू टीस्पून काली मिर्च। काली मिर्च सूप के टेस्ट को काफ़ी बढ़ा देता है और काला नमक और सादा नमक दोनों ऐड करने से सूप का टेस्ट बढ़ जाता है। अब इसे कवर करके अच्छे से बॉईल आने का वेट करते हैं। तो आप देख सकते हो सूप में काफ़ी अच्छे से बॉईल आ चुका है। अब इसे ना मैं फ्लेम को बिल्कुल कर दूंगी कम और फाइव मिनट के लिए मैं इसे अगेन कुक करूंगी, जिससे कि काली मिर्च और नमक भी अच्छे से मिक्स होकर पक जाएंगे और वेजिटेबल्स भी बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएंगे। तो फाइव मिनट्स हो चुके हैं, चलिए कवर को हटाकर देखते हैं। तो आप देख सकते हो हमारा सूप जो है वो बिल्कुल रेडी है। इसका कलर भी काफ़ी यम्मी सा लग रहा है। आप एक बार ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें। तो फ्रेंड्स, हमारा सूप बनकर बिल्कुल रेडी है। तो मैं इसे आपको सर्व करके दिखाती हूँ। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें। और अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, अपनी एक्सपीरियंस ज़रूर से ज़रूर कमेंट करें। और हाँ, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के अंत में ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए बहुत जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Okay, thank you, thank you for watching, bye bye.